Hello friends, I am Anil Aitan, आपके अपने यूट्यूब चैनल Anil Aitan में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप समझेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच और छः के हल। तो क्वेश्चन नंबर पाँच हमारे पास है गुणनखंड कीजिए। क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा है गुणनखंड कीजिए, इसके दो पार्ट दिए गए हैं हमारे पास। तो इसके अंदर जो सर्वसामिका लगेगी वो ये लगेगी, a plus B plus C का स्क्वायर is equal to क्या है, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. इस सर्वसमिका का प्रयोग करने पर हमने जो दिए गए भाग है इसका क्या करना है, हमने गुणनखंड करना है। तो पहला भाग हमारे पास है four x square plus nine y square plus sixteen z square plus twelve x y minus twenty four y z minus sixteen x z. ये हमारे पास है, हमने इसको इस फॉर्म में लिखना है। तो देखिए ये ए स्क्वायर है, यहाँ फोर एक्स स्क्वायर है, हम इसको क्या लिख सकते हैं, फोर एक्स स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब हमारे पास नाइन वाई स्क्वायर है, क्या है हमारे पास नाइन वाई स्क्वायर है, तो हम इसको क्या लिखेंगे, थ्री वाई का होल स्क्वायर। फिर हमारे पास सिक्सटीन जेड स्क्वायर है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, फोर जेड का होल स्क्वायर। अब ये हमारे पास ए की जगह कितना आ गया टू एक्स, बी की जगह कितना आ गया थ्री वाई और सी की जगह कितना है फोर जेड है। तो हमारे पास टू इंटू क्या है, टू ए इंटू बी है, तो हमारे पास अब देखिए, अब एक चीज़ और इसमें ध्यान रखनी है। अब यहाँ में जो दिया गया है प्लस ट्वेल्व एक्स वाई दिया गया है और उसके बाद है ट्वेंटी फोर वाई जेड और माइनस सिक्सटीन एक्स जेड, तो इन दोनों में कॉमन कौन है, एक्स और वाई के अंदर देखना है। जो वाई जेड है यहाँ पे, यहाँ पे एक्स जेड है, इन दोनों में कॉमन कौन है, जेड कॉमन है। तो यहाँ माइनस आ रहा है तो जेड कॉमन है, तो जो यानी सी वाला जो पद है वो किसका आएगा, माइनस का आएगा। ये आपने विशेष तौर पे इसका ध्यान रखना है कि जो जिन पदों में माइनस आ रहा है उन पदों में जो वाई जेड या एक्स जो भी कॉमन है वो पद जो हमारे पास यहाँ लिखा जाएगा वो किस में लिखा जाएगा, माइनस में लिखा जाएगा। अब हम इसको हल करते हैं। अब क्या है, टू ए बी, तो ए कितना है हमारे पास टू एक्स इंटू बी कितना है थ्री वाई। अब देखें क्या हो गया, two into two four into three twelve x y, तो ये ट्वेल्व एक्स वाई आ गया हमारे पास प्लस टू, फिर ये हमारे पास क्या होता है टू बी सी, तो बी की जगह हमारे पास कितना है थ्री वाई, थ्री वाई और सी की जगह कितना है हमारे पास है minus four z, four z. अब देखिए ये हमारे पास है, अब इसकी मल्टीप्लाई करके देखो, माइनस की प्लस से माइनस, फिर प्लस से माइनस, तो माइनस आ गया हमारे पास, यहाँ पे माइनस है। टू इंटू थ्री हमारे पास कितना है six, six into four twenty four y z minus में आ गया, तो बिल्कुल सही है। आगे प्लस टू हमारे पास फिर क्या आएगा सी ए, सी की जगह हमारे पास क्या है माइनस फोर जेड, तो माइनस फोर जेड इंटू क्या आएगा, ए की जगह, ए की जगह हमारे पास कितना है, टू एक्स, टू एक्स। तो इस सर्वसमिका का जो हमने प्रयोग किया है तो A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A को हम क्या लिख सकते हैं, A plus B plus C का होल स्क्वायर। तो इसको हम लिख सकते हैं ए, ए की जगह हमारे पास कितना है, टू एक्स है तो टू एक्स प्लस बी की जगह कितना है, थ्री वाई, और सी की जगह कितना है, माइनस फोर जेड, तो माइनस फोर जेड सारे का होल स्क्वायर, ये हमारे पास आ गया। तो इसको हम कितने, अब पावर टू है इसकी, तो इसको हम क्या टू टाइम लिख सकते हैं, two x plus three y minus four z into two x plus three y minus four z. तो ये हमारे पास फर्स्ट पार्ट का हल हुआ। अब हम सेकंड पार्ट को लेते हैं। तो सेकंड पार्ट में जो दिया गया है वो देखिए क्या दिया गया है हमारे पास। सेकंड पार्ट में है हमारे पास two x square plus y square plus eight z square minus two root two x y plus four root two y z minus eight x z. ये है हमारे पास। हमने ये जो दिया गया है उसको इस फॉर्म में इस प्रकार लिखना है कि इसमें ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है, वो हमने देखना है। तो देखिए हमारे पास टू एक्स का स्क्वायर है, तो टू किसका स्क्वायर है, रूट टू का स्क्वायर है। रूट टू एक्स का क्या हो गया, होल स्क्वायर हो गया। फिर हमारे पास क्या है, वाई, तो वाई का होल स्क्वायर हो गया। अब ये जो एट है, एट का जो हम यहाँ देखिए, एट का जब हम रूट एट के स्क्वायर करेंगे तो एट आएगा, और एट को हम क्या लिख सकते हैं, two into two into two का रूट ये हमारे पास आएगा। तो इसमें से कितना कॉमन आ गया, टू कॉमन आ गया, तो टू रूट टू का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। एट को हम क्या लिख सकते हैं, टू रूट टू का होल स्क्वायर, तो इसको क्या लिखेंगे, टू रूट टू जेड का होल स्क्वायर। ये तो हमने इसको लिखा। अब हमने देखना है कि यहाँ देखिए जो two A B plus two B C plus two C A वाले पद दिए गए हैं, इसमें यहाँ भी माइनस है और यहाँ माइनस है। तो इसमें क्या है, एक्स वाई है, इसमें क्या है, एक्स जेड है। एक्स वाई और एक्स जेड में कॉमन कौन है, एक्स और जेड में और वाई में देखना है, तो एक्स कॉमन है इसके अंदर। तो एक्स वाला जो पद है हमारे पास जो यहाँ आया है, ये किसका आएगा, माइनस का आएगा। यानी जो पद कॉमन हो, दो पदों में माइनस है और उन दोनों पदों में एक्स या वाई या वाई या जेड या जेड या एक्स, जो भी उसमें से एक कॉमन होगा उसी पद के आगे क्या लगा देना आपने, माइनस लगा देना। तो हमने माइनस लगा दिया। तो अब देखिए टू ए बी, तो ए हमारे पास क्या है, रूट टू एक्स, तो रूट टू एक्स फिर हमारे पास क्या है, वाई, वाई की जगह कितना है, वाई, तो हमारे पास ये क्या है, माइनस के अंदर है, माइनस रूट टू एक्स है तो माइनस रूट टू एक्स लगाएंगे। तो अब इसकी मल्टीप्लाई करके देखिए तो प्लस की माइनस से करेंगे तो minus two root two x y, two root two x y आ गया, बिल्कुल सही आ गया। अब आगे है हमारे पास टू, हमारे पास क्या है टू बी सी, तो बी कितना है हमारे पास वाई, वाई, और सी कितना है हमारे पास two root two z, two root two z. इसकी मल्टीप्लाई करके देखिए टू इंटू टू कितना आ गया four, four root two y z, ये हमारे पास बन गया। अब लास्ट वाला बनाते हैं, प्लस टू सी ए, तो सी कितना है हमारे पास two root two z, two root two z, और ए, ए कितना है हमारे पास है माइनस रूट टू एक्स, तो हम लिखेंगे माइनस रूट टू एक्स। इसकी मल्टीप्लाई करके देखिए माइनस की प्लस से प्लस से करेंगे तो क्या आ गया माइनस आ गया, टू इंटू टू फोर और रूट टू की रूट टू से करेंगे तो टू आ गया, फोर इंटू टू एट आ गया और जेड एक्स ये हमारे पास आ गया। तो अब इसमें हमें ए क्या मिला, हमारे पास क्या है माइनस रूट टू एक्स और बी कितना, बी कितना है वाई और सी कितना है हमारे पास है plus two root two z, ये दिया गया है। तो ये इस तरफ समीकरण का जो प्रयोग करें तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, A plus B plus C का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो इस सारे को हम क्या लिख सकते हैं minus root two x plus y plus root two root two z का होल स्क्वायर। इसमें से आप माइनस कॉमन ले सकते हैं, तो यदि हम माइनस कॉमन लेंगे तो वो बाहर आके किसका हो जाएगा प्लस का हो जाएगा और रूट टू एक्स और ये प्लस वाले जो हैं ये पद किस में आ जाएंगे minus y minus two root two z, ऐसा भी आप लिख सकते हो। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको हम रिपीट जो पावर टू है तो हम इसको दो बार लिख सकते हैं, minus y minus two root two z, फिर क्या आएगा root two x minus y minus two root two z. तो ये हमारे पास दूसरे भाग के गुणनखंड हुए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा है निम्नलिखित घनों को प्रसारित रूप में लिखिए। ये जो घन दिए गए हैं हमारे पास, इनका हमने प्रसारित रूप में लिखना है। तो ये हमारे पास पहला भाग है। पहले भाग में हमारे पास दिया गया है टू एक्स प्लस वन का क्यूब दिया गया है, ठीक है। तो इसमें हम किसका प्रयोग करें, कौन सी सर्वसमिका का प्रयोग करेंगे वो हम देखते हैं। वो हम करेंगे इसमें ए प्लस बी का होल क्यूब, ये हमारे पास आएगा। तो ये कितना आएगा, A cube plus B cube plus three A B और ए प्लस बी इंटू में हमारे पास आएगा। तो इसका हम प्रयोग करेंगे, तो हमें इसका जब प्रयोग करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए तो टू एक्स प्लस वन का क्यूब है, तो ए की जगह हमारे पास क्या है टू एक्स है और बी की जगह क्या है हमारे पास वन है। तो क्या आएगा टू एक्स का क्यूब प्लस वन का क्यूब प्लस क्या है थ्री ए बी, तो थ्री ए, ए की जगह हमारे पास कितना है two x, two x, two x into B की जगह हमारे पास कितना है वन, ये हमने लिख दिया। फिर है ए प्लस बी, ए का प्लस बी का मतलब टू एक्स प्लस वन, ये हमारे पास आ गया। तो इसको अब हम लिखेंगे टू एक्स क्यूब को हम क्या लिखेंगे, टू का क्यूब कितना हो जाएगा एट एक्स क्यूब हो जाएगा, और वन का क्यूब कितना होगा वन प्लस इसके मल्टीप्लाई करो थ्री इंटू टू कितना होगा six x into two x plus one. आगे और करेंगे eight x cube plus one plus six x की टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा twelve x square plus six x की वन से करेंगे सिक्स एक्स। तो ये हमारे पास प्रसारित रूप आ गया eight x cube plus twelve x square plus six x plus one. तो ये हमने पहले भाग का प्रसारित रूप लिख दिया। अब हम दूसरा भाग लेते हैं। तो दूसरे भाग में हमारे से क्या पूछा है, two a minus three b का होल क्यूब ये पूछा है। तो इसमें जो हम सर्वसमिका लेंगे वो हमारे पास ये आएगी x माइनस वाई का क्यूब। ये हमने a plus B लिया जब हमारे पास x था। अब जब ए बी में दे रखा है तो हम क्या लिखेंगे इसको x minus Y, यानी x में लेंगे x और y में, क्योंकि ताकि स्टूडेंट को इसमें कन्फ्यूजन ना हो सर्वसमिका का प्रयोग करने में। तो x minus Y का क्यूब, क्योंकि यहाँ पे a two a minus three b है, यानी बीच में माइनस है, तो x minus Y का होल क्यूब वाली सर्वसमिका का हम प्रयोग करेंगे। तो क्या आएगा x cube minus y cube minus three x into y x minus y, ये हमारे पास है सर्वसमिका का हम प्रयोग करेंगे इसमें। तो x की जगह हमारे पास कितना है टू ए, तो टू ए का क्यूब, फिर हमारे पास क्या है थ्री बी, वाई की जगह कितना है थ्री बी है, तो माइनस थ्री बी का whole cube minus three into क्या एक्स इंटू वाई, तो यानी एक्स की जगह कितना है हमारे पास two a, two a into three b, three b into two a minus three b, ये हमारे पास हो गया। तो इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या मिलेगा हमारे को, टू ए का क्यूब करेंगे कितना eight a cube, three b का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा twenty seven b cube minus three के टू से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स इंटू थ्री कितना होगा eighteen, eighteen a b into two a minus three b. तो इसको फिर लिखेंगे eight a cube minus Twenty seven b cube minus eighteen की टू से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी सिक्स ए की ए, ए से a square b minus minus क्या हो गया? प्लस हो गया। तो हमारे पास कितना है? एटीन की थ्री से मल्टीप्लाई फिफ्टी फोर हमारे पास आ गया। ए बी की बी से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा? ए बी स्क्वायर। तो इस प्रकार हमने सेकंड भाग को हल किया। थर्ड भाग में हमारे से पूछा है three by two x plus one का क्यूब, इसको हमने प्रसारित रूप में लिखना है। तो three by two x plus one है तो सर्वसमिका कौन सी होगी? ए प्लस बी का होल क्यूब। क्या आएगा हमारे पास? हमारे पास आएगा a cube plus b cube plus three a b into a plus b, इस रूप में होती है। तो इसका हम प्रयोग करेंगे। तो हमारे पास ए ए की जगह हमारे पास कितना है? थ्री बाई टू एक्स, तो थ्री बाई टू एक्स का whole cube plus b, b की जगह हमारे पास कितना है? वन, तो वन का cube plus three a, a हमारे पास कितना है? थ्री बाई टू एक्स और बी कितना है? वन। और फिर हम क्या लिखेंगे? ए प्लस बी लिखेंगे तो ए हमारे पास three by two x, three by two x plus one, ये हमारे पास हो गया। अब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो three by two x cube कितना हो जाएगा? थ्री का क्यूब यानी ट्वेंटी सेवन, टू का cube eight, x cube plus one. अब हमारे पास ये जो है कितना हो गया? थ्री इंटू थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना? Nine by two x into three by two x plus one, ये है हमारे पास। Twenty seven by eight, twenty seven by eight x cube plus one plus nine की थ्री से multiply twenty seven by two की टू से मल्टीप्लाई होगी फोर, एक्स की एक्स से x square plus nine by two x की वन से तो नाइन बाई टू एक्स। तो इसको हम सिंप्लीफाई इस प्रकार लिख सकते हैं, twenty seven by eight x cube plus twenty seven by four x square plus nine by two x plus one. तो ये हमने तीसरे भाग को हल किया। क्वेश्चन नंबर छः का चौथा भाग, x minus two by three y का क्यूब, इसका हमें प्रसारित रूप में लिखना है। इसके लिए जो सर्वसमी का प्रयोग होगी वो होगी ए माइनस बी का होल क्यूब। यहाँ बीच में माइनस है तो माइनस वाली होगी a cube minus b cube minus three a b into a minus b, ये प्रयोग होगी। तो ए की जगह हमारे पास क्या है? एक्स है, तो क्या आएगा? एक्स क्यूब माइनस बी, तो बी की जगह कितना है? टू बाई थ्री वाई, तो टू बाई थ्री वाई का whole cube minus three a, a हमारे पास कितना है? एक्स, एक्स इंटू बी की जगह हमारे पास कितना है? टू बाई थ्री वाई, तो क्या आएगा? Two by three y into a minus b, तो ए की जगह एक्स और बी की जगह टू बाई थ्री वाई, ये आ गया। इसको हम हल करते हैं, x cube Minus two by three y का होल क्यूब करेंगे कितना आ जाएगा? Eight by twenty seven y cube. अब यहाँ पे थ्री से थ्री क्या हो गया? कैंसिल हो गया, तो इसकी मल्टीप्लाई करें कितना आएगा? Two x y x minus two by three y. आगे x cube minus eight by twenty seven y cube minus two x y की एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा? Minus two x square y minus two x y की two minus two by three y से करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो गया? Plus two into two four by three x y square. तो ये हमारे पास है क्वेश्चन नंबर सिक्स का फोर्थ पार्ट को हमने हल किया।